नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है इसके बाद वो पूरी तरहा टूट गए उनको कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे इसलिए उन्होंने तुरंट उठकर अपनी लोटरी की जांच करनी शुरू कर दी तब ही अचानक पता चला कि वो 3 मिलियन पाउंड की लोटरी जीत गए है इंडियन रुपे में देखें तो ये रकम करीब 30 करोड होती है वही जॉन ने बताय कि उन्हें लगा कि वो कोई सपना देख रहे हैं जिसमें उनकी लोटरी लगी है इसके बाद वो तुरंट बाथरूम में गए और काफी देर तक थंडे पानी से नहते रहे इसके बाद उन्होंने दोबारा आकर लोटरी को चेक किया तब जाकर उन्हें ये एहसास हुआ कि ये सपना नहीं हकीकत है और उनके हाथ एक बड़ा जैक पॉट लगा है इसके बाद वो 19 जन्वरी को जॉन नैशनल लोटरी ओपरेटर के ओफिस पहुचे इसके बाद उन्होंने वहाँ लोटरी के टिक्टो के साथ जीत का दावा पेश किया मीडिया से बात करते हुए जॉन ने कहा कि मुझे अभी भी विश्वास नहीं हो रहा है कि मैंने ये लोटरी जीती है एक रिष्टा खत्म होने की वजह से मैं परिशान था लेकिन अब सारी दिकते और परिशानी दूर हो गई है आपको बताते जॉन ने बताया कि वो फाइनन्स सेक्टर में काम करते थे अब उनके हाथ इतनी बड़ी राशी आ गई है लेकिन उनकी अभी रिटार होने के कोई योजना नहीं है वो जीते हुए पैसो का निवेश करेंगे साथ ही उनकी दान देने की भी योजना है उन्होंने बताया कि वो अपने रिट्रेस्मेंट पैकेज और बोनस का वेट कर रहे हैं क्यूंकि उन्होंने इसके लिए कड़ी मेहनत की है फिलाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रही है वन इंडिया हिंदे के साथ